दोस्तों वैसे तो Apple कुछ न कुछ करता ही रहता है लेकिन 2022 का उसके पास में एक future plan है अपने MacBook के लिए दरसल वो चाहता है कि इसको और भी जादा thinner बना दे यानि कि पतला बना दे किसी बुक से भी पतला मतलब जो ड्राइंग की बुक होती है किसी उस बुक जितना भी करतें तो भी इनके लिए मज़ा हो जाएगा और इसी के साथ सथ Magnetic Charger का फीचर भी यह उसमें एड करना चाहता है जिससे कि आपके जो Apple डिवाइस होंगे आईफोन वगेरा होंगे वो MagSafe Technology से आप अपने MacBook पर ही रखकर चार्ज कर सकते हो अब यहां पर बात iPhone की की गई है तो मैं तो फेक्टर ऑथेंटिकेशन और करके रखते हैं वो तो दुबारा से कनेक्ट ही नहीं हो पारे और बार बार कनेक्ट होने वाले यूजर अपना अकाउंट ही ब्लॉक करवा बैठे हैं जिनको दुबारा से एकसेस पाने के लिए अपने Facebook अकाउंट की अपने ID प्रूफ त इसके साथ में जूड़ी हो सकती है वो कड़ी जो कि Apple की प्राइविसी पॉलिसी को ले के थी क्योंकि उन्होंने प्राइविसी पॉलिसी कुछ इस तरीक की करी जिससे Facebook काफी जादा खफा हुआ था और कहीं उसकी सजा तो नहीं दे रहा दोस्तों Amazon की जो लास सेल थी जो द और आपको अपना HDFC का कार्ड यूज करना पड़ेगा और वो करने के बाद में आपको cashback का bonus मिलेगा और इसी के साथ-साथ exchange offer में अगर कोई phone देते हो तो उसके हिसाब से तैह होगा कि आपका iPhone 12 Mini कितने का पड़ता है क्योंकि अभी की sale के अंदर ये करीबन वैसे तो 70,000 र रुपे के आस-पास में मिल सकता है दोस्तों आप सभी को याद होगा इस रो का वो mission जिसके अंदर उन्होंने सीधा 104 सेटलाइट छोड़े थे जो कि उस वक्त में सबसे जादा थे किसी भी space agency के लिए मतलब उन्होंने 104 भेज़के एक record बना दिया था अब यहीं पर Elon Musk की company SpaceX SpaceX इस record को तोड़ने जा रही है दरसल वो अपनी first ride share mission के अंदर दस अपने starlink satellite भेजेंगे इस पेस में और इसी के साथ 133 सेटलाइट दूसरों के भेजेंगे तो करीबन 143 सेटलाइट सी एक बार में ही भेजने वाले है और यह mission इनका करीबन 2.5 million US dollar का है जो कि आज की date में ह हो जाएगा अगर US का टाइम देखें करीबन 9.40am के आसपास यानि की सुबह वहां की उस वक्त में यह शुरू कर देंगे अपना यह mission और इसी के साथ साथ है लॉनमस की बात हुई है तो model 3 की भी बात कर लेते हैं जो कि इंडिया के अंदर इस साल आने जा रही है लेकिन ज सीडरी था वो registration करवा लिया है बेंगलूरू के अंदर तो तयारी फुल है लेकिन लूट ने की लेकिन इसमें तेसला भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि US की गाड़ियां जब इंडिया के अंदर आती हैं तो उसमें टैक्स बैक्स यह सब वगेरा लगा लुगों के वो महंगी वन टाइप का बंदा गरता होगा मतलब बिल्कुल छुप छुपा के गया बंदा मारा निकला इधर से उदर किया मतलब कोई भी evidence छोड़ना ही नहीं है यह गेम बेसिकली आपकी GTA 5 की तरह नहीं है यह गेम अलग ही level की गेम है जहां पर patience ही की है इस game के अंदर मतलब अगर best result चाहिए तो आपके अंदर patience भर भर के होना चाहिए और तरीके आपके दिमाग में होने चाहिए कि किस तरीके से अपने target को मार के निकलना है दोस्तों टिक टॉक के बारे में हम सभी को पता है कि वहाँ पे क्या होता है और क्या नहीं होता है दरसल इटली के अंदर एक challenge चल game थी जहां पर एक 10 साल की लड़की की जान चली गई है इस गेम के अंदर जहां पर भी होश होना चाहती थी लेकिन सिद्धाई निकल चुकी है तो यहां पर इटली में इसको बैन करने की बात हो रही है हाला कि टिक टॉक ने वहां पे किया क्या है कि उन्होंने अपनी आई नहीं जाते कि कितनी उनकी MRP है जबकि अगर हम मार्केट में जाएं तो हमें पता होता है कि उसकी MRP इतनी होगी लेकिन वहां पर नहीं दिखाई जाती तो इसकी वज़े से दिल्ली हाइग कोड के अंदर एक PIL की गई है इसी को लेके कि यह क्यों नहीं दिखाते है अ जहां पर वो चाहता था कि जो लोग मर जाते हैं उनके जो भी अवाज है केरेक्टर है उसको जिन्दा रखा जाए कंप्यूटर के ओपर आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के ओपर जहां पर लोग उनसे बात कर पाए अगर कोई किसी का रिलेटिव है तो भी वो उससे बात कर पाए तो कुछ ऐसा काम कर रहा था लेकिन अब जाके उन्होंने मना कर दिया है कि हम कुट कर रहे हैं हम यह प्रोजेक्ट आगे नहीं चला रहे हैं तो यहां पर कर खताम हो जाता यह प्रोजेक्ट यहीं पर Mickey सफोफट का जहां पर फिक्शनल कैरेक्टर चैसलेजिश के व साम लोगों के हो वो नहीं होने वाले आगे के वक्त में जो हम उस वक्त में बात कर रहे थे कि हां जो लोग मर भी जाएंगे वो भी जिन्दा रहेंगे कंप्यूटर के अंदर तो ऐसा नहीं होने वाला और यह पर दोस्तों आज ओपो रेनो 5 प्रो 5 जी आ चुका है फिलिपकार्ट के उपर अवलेबल है यह खरीज सकते हो तो खरीद लेना च्छती सदार रुपे का है लेकिन ओपो का है और इसी के साथ साथ दोस्तों एमाइटी जो भी है इस वक्त में वह काफी जड़ा सथ होते हैं उनकी मोटर काफी ज़दा फास्त होती है वह रियक्ट काफी ज़दा होगा और तेजी से काम करेगा तो फिलाल के लिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही था अगर वीडियो आपको पसंद आती तो इस वीडियो को लाइक जरू करना शेयर जरू करना और यहां ही पर कई सारे लोग कहेंगे भाई दाड़ी का गई दाड़ी में अच्छा है तो यह कमेंट आएगी मुझे पता है मैंने कई बार ऐसी गलतियां करी है इस बार भी करी है और इस बार मैं शायद और लंबा लेकर जाने वाला हूं इस गलती को क्योंकि काफी टाइम होगे तो दाड़ी रखे रखे अब थोड़ा सा फ्रेश सा लुक लेकर आना है तो अगर इसी तरीके के और भी वीडियो देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जोर करन और सब्सक्राइब किया तो बेल काइकोन जोर दोन आफर ना आपको मालम में जो लग मैंने को वीडियो टाली भी